मानो सभ्धिता के विकास की कहानी बहुत पुरानी है। प्राचीन समय में मानो जीवन बहुत वठिन था। तब प्रकृती के रहस्यों से हम पूरी तरह अनभेगे थे। जैसे जैसे हम इन रहस्यों को समझते गए, जीवन को सुगम बनाने के उपाए हम रोगते गए। समय बीता गया, हम नए संसादनों की खोच करते चले गए। बेशक आधुनी की करण की इस दौर में हमने बहुत से कृतिमान इस्थापित कर लिये हो। इस बात से भीन कार नहीं कि इनके बगर जीवन कठिन है। आफशक्ता से आगे अब हम प्रकृति के दोहन पर उतर आए। प्रकृतिक संपदाओं को हमने नश्ट करना शुरू कर दिया। हमने वरिच्छों की अंधादून कटाई शुरू कर दी। हमने उस महत्पूर्ण सुरोत को ही नश्ट करना शुरू कर दिया। जो हमारे जीवन के लिए अतिम अत्पों, प्राण वायू, आक्सीजन हमें प्रदान करते हैं। हवाओं का बहना हो, या मानसुन चक्र, सब कुछ व्रिचों पर ही निर्भर है। व्रिचों के बिना मानों जीवन के अस्तित की कलपना तक नहीं की जा सकती। प्रिच हैं तो प्रिथवी की सता पर पीने योग पानी है, पेड़ पौधों से ही प्रिथवी पर हर्याली है। यह कारबन डायाकसाइड को आशोशित कर हमें ऑक्सीजन परदान करते हैं, वातावरण में विभिन गैसों का संतुलन बना कर रखते हैं, सूरिकी घातक पराबैगनी वीकिरणों से हमें बचा कर रखते हैं, प्रिथवी के तापमान को संतुलित करके रखते हैं, परंतु जिस तेजी से जंगलों की कटाई हो रही है उस अनुपात मेदी हम पेड नहीं लगाते हैं तो आदिन दूर नहीं जब पैकेज ड्रिंकिंग वाटर की तरह ही हमें ऑक्सिजन सिलेंडर भी खरिदना पड़ेगा। अपने घर आंगन में नय पौधे लगाकर उन्हें व्रिच बनने दे। ऐसा करके आप अपना जीवन तो बचाएंगे ही साथ ही अपने आने वाली पेड़े को नया जीवन भी देंगे। याद रहे पेड है तो हम है पेड है तो कल है। अपने चाएंगे ही साथ है तो कल है। झाल